How to fix Telegram app notification sound problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने टेलीग्राम ऐप पर नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम सॉल्व कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन साउंड पे कोई भी किसी भी तरीके का प्रॉब्लम हो रहा है तो आप दोस्तों इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखेगा। मैं आपको बताऊंगा दोस्तों यहाँ पे कैसे आपको ये जो प्रॉब्लम है सॉल्व करना है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों नोटिफिकेशन साउंड के अगर इशू है <clears throat> तो उसके लिए दोस्तों आपको ऐप में सॉल्यूशन करना है और उसी के साथ में दोस्तों आपको आ, सेटिंग भी करना होगा नोटिफिकेशन के लिए, ठीक है। तो उसके बाद जाके ही आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। <clears throat> तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको करना क्या है, अगर आपको नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम आते हैं तो आपको जाना है प्ले स्टोर में, टेलीग्राम ऐप को सर्च करना है और उसके बाद उस ऐप को अपडेट कर देना है, ठीक है। अपडेट करने से ऐप बिल्कुल सही तरीके से रन करेगा। उसके बाद बैक कर देना है। बैक करने के बाद टेलीग्राम ऐप पर जाना है, थ्री लाइंस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको मिलेगा सेटिंग्स। सेटिंग्स पे जाके नोटिफिकेशन साउंड पे जाइए और सारे नोटिफिकेशन साउंड यहाँ पे इनेबल कीजिए, ठीक है। तो सारे नोटिफिकेशन साउंड यहाँ पे इनेबल कीजिए। नोटिफिकेशन साउंड इनेबल करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे करना क्या है, आपको सिंपली चेक करके देखना है कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो जाइए दोस्तों सेटिंग पर, ठीक है, स्क्रॉल डाउन कीजिए और यहाँ पे ऐप नोटिफिकेशन पे जाइए, सी ऑल ऐप्स पर क्लिक कीजिए। उसके बाद आपको दोबारा से सर्च करना है टेलीग्राम ऐप। उसके बाद आपको जाना है storage and cache, clear storage पे क्लिक करना है, क्लियर लोकल डेटाबेस पर क्लिक करके लोकल डेटाबेस को क्लियर कर देना है और उसके बाद बैक करना है। नोटिफिकेशन पे जाइए, सारे परमिशंस यहाँ पे अलाउ कीजिए। तो एडवांस पे भी जाके आप यहाँ पे नोटिफिकेशन डॉट को इनेबल कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो दोस्तों आपका नोटिफिकेशन साउंड है वो कुछ इस तरीके का इनेबल सेट होना चाहिए। उसके बाद आप अपने मोबाइल को बैक करें, रिस्टार्ट करें, चेक करके देखें, प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका होगा। बाय एनी चांस अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते तो मोबाइल के नोटिफिकेशन सेटिंग चेक करें। आपके मोबाइल यहाँ पे रिंग मोड पे होना चाहिए, ठीक है। मोबाइल जो है वो रिंग मोड पे होना चाहिए। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपका नोटिफिकेशन टोन सेट क्या होना चाहिए, डू नॉट डिस्टर्ब मोड वगैरह ऑफ होना चाहिए, ठीक है। और आपका मोबाइल सॉफ्टवेयर वगैरह अपडेट होना चाहिए। तो ये सारे चीज़ फॉलो कीजिए दोस्तों, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो बस दोस्तों यही सब सॉल्यूशन था आपके App Notification Sound Problem Solve करने के लिए। उम्मीद करते हैं आपको ये जो वीडियो है पसंद आया होगा। Thanks for watching.